हेलो गाइस तो आज हम एक न्यू चैप्टर कर रहे हैं और इसका नाम है Posology. और वैसे देखा जाए तो ये चैप्टर थोड़ा सा बड़ा है तो इसको कंप्लीट करने में टाइम लगेगा, पर मैं कोशिश करूँगी कि इसी वीडियो में पूरा चैप्टर कंप्लीट हो जाए। ठीक है, और ठीक है, फिर स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले Posology पढ़ना है तो पता होना चाहिए Posology होता क्या है। तो अगर हम बुक की डेफिनेशन के थ्रू जाए तो पोसो पोसो मीन्स how much और लोगस मीन्स स्टडी। तो एक तरीके से आप समझ सकते हो, इसमें आपको इस चैप्टर में पता चलेगा कि आपको डोजेस कैसी देनी है, कितना रिपीट करना है डोजेस को, मतलब जो भी आप डोजेस से रिलेटेड पढ़ोगे कितना देना है, उस सारी स्टडी को Posology कहते हैं, ठीक है। अगर इसकी एक्चुअल डेफिनेशन देखें तो posology means the doctrine of doses of medicine, the quantity of drug और other therapeutic agent to be taken और अप्लाइड, एक्सटर्नल एप्लीकेशन की बात कर रहे हैं, all all at a time और in a fractional amount within a state period, ठीक है। तो ये होता है Posology. मतलब अगर अ, मैं बहुत ही लेमैन लैंग्वेज में बताऊं तो कितना हमें डोज देना है, कितनी क्वांटिटी देनी है, कितना मतलब कि कुछ भी अगर कुछ एक्सटर्नल एप्लीकेशन के लिए आपको दिया तो कितना लगाना है, कितने देर देर में देना है, तो ये सबकी स्टडी हम Posology इसको कहते हैं, ठीक है। अब एक टर्म होती है homeopathic posology. तो homeopathic posology क्या होती है? The particular preparation of medicine used, the quantity and the formation of that preparation as well as the number of administration of medicine. In short, homeopathic posology includes potency, quantity, form and number of administration of medicine. मतलब अगर हम homeopathic drug से रिलेटेड कोई भी Posology की बात कर रहे हैं तो उसको हम homeopathic posology कहेंगे। अब आ, कभी दिमाग में आता होगा कि homeopathic डोज और एलोपैथिक डोज में डिफरेंस क्या है। तो ये भी इस चैप्टर में आपको अच्छे से डिटेल में बताया गया है कि होम्योपैथ और एलोपैथिक डोजेज में डिफरेंस क्या है। तो homeopathic dose of anything is infinitely small. आपको ये चीज़ पता होगी कि हम बहुत ही माइन्यूट और बहुत ज़्यादा छोटे डोजेस देते हैं, तो इन्फिनाइटली स्मॉल डोज होता है, इसलिए इसके बहुत ज़्यादा डिसएडवांटेज भी नहीं होते इस पैथी के, ठीक है। उसके अलावा आपको समझ आ गया कि इसमें इन्फिनाइटली स्मॉल डोज देता है। वेयर एज एलोपैथिक डोज में उनका डोज का मतलब क्या है? Dose means so many drops by measure, so many so many grains enough to produce direct positive effect and not enough to endanger the patient. मतलब उन्हें इतने आपको, मतलब एलोपैथिक डोज का मतलब यह है कि आपको इतनी दवाई देनी है कि इंसान, पेशेंट जो है वो एंडेंजर भी ना हो और उसमें पॉजिटिव इफेक्ट भी क्रिएट हो जाए। तो उस एक पॉइंट को हम एलोपैथिक डोज कहेंगे। I think आप समझ गए होंगे कि आ, आपको इतना देना है डोज कि उससे पॉजिटिव इफेक्ट क्रिएट हो जाए और एंडेंजर भी ना हो पेशेंट की लाइफ, उतना होता है एलोपैथिक डोज। लेकिन Homeopathic डोज क्या होता है कि कभी भी अगर हम डोज को बहुत ज़्यादा इन्फिनाइटली स्मॉल डोज में देते हैं तो उसको हम Homeopathic डोज कहते हैं। इसके अलावा आप एक और चीज़ समझोगे कि एलोपैथिक डोज में ना हम डोज को उसके मटीरियल क्वांटिटी पे डिफाइन करते हैं कि जैसे आपको सुनना होगा, सुनने में आया होगा कि फिफ्टी एम जी की ये दवाई दे दो या जो भी हंड्रेड एम जी, ऐसे आपको सुनने में आता होगा। तो हम मटीरियल की क्वांटिटी पे एलोपैथ के डोज को डिफाइन करते हैं कि इतना दे दो तो ये ज़्यादा क्वांटिटी है तो मतलब ये ज़्यादा पावरफुल होगी, ऐसा कुछ। पर होम्योपैथ में एक अगर डोज हमने दिया है तो उसके तीन वेराइटी में हम उस डोज को समझ सकते हैं कि वो डोज कितना है। First, the dose related to particular preparation of medicine 6, 12 or 30 potency. Second, the dose related to quantity of that preparation and form of preparation. Third, the dose related to number of administration of medicine and repetition. मतलब अगर आप किसी को डोज दे रहे हो तो इसका मतलब ये नहीं होगा कि आपने उसको इतनी, सपोज आपने किसी को दे दी टेन एक्स पोटेंसी की कोई दवाई दे दी, तो बस ये टेन एक्स पोटेंसी उसके डोज नहीं है। जब तक आप उसको अच्छे से ये नहीं बता देते कि उसको किस फॉर्म में लेना है, कितनी क्वांटिटी में लेना है, क्या पोटेंसी में लेना है और कितने रिपीटिशन करना है, कि दिन में दो बार लेना है, दो घंटे में लेना है, जो भी, जब तक नहीं बताते जब तक वो Homeopathic डोज पूरा कंप्लीट नहीं होगा। और सबसे मेन बात कि इसमें इन्फिनाइटली स्मॉल हम डोजेस देते हैं। तो ये मेन डिफरेंस होता है एलोपैथिक डोज और Homeopathic डोज में, ठीक है। अब ये कैसे पता चले कि हमें सिलेक्शन कैसे करनी है पोटेंसी की? कोई अगर आपके पास पेशेंट आया, आपने उसको, आपकी, आपको पता चल गया उसमें क्या डिजीज है या क्या आपको उसको देनी चाहिए दवाई, तो आपको पता कैसे चले कि उस मेडिसिन की आप कितनी पोटेंसी आपको देनी चाहिए। तो इसके बारे में सब कुछ इसमें डिटेल में बताया गया है। सबसे पहले हम इंट्रोडक्शन देख लेते हैं। Selection of potency is very crucial after selecting medicine. In spite of correctly selecting Uh, correctly selected medicine on basis of totality of symptom, it will not act curatively unless it's correct potency. अगर सपोज आपने कोई डिजीज जान ली कि इसमें ये डिजीज है, आपको ये भी पता चल गया कि इसमें ये मेडिसिन लगती है, लेकिन फिर भी वो इंसान ठीक नहीं होगा जब तक आप उसको बिल्कुल करेक्ट पोटेंसी नहीं दे देते। और ये करेक्ट पोटेंसी इसलिए बहुत ज़्यादा क्रूशियल हो जाता है ये जानना कि कैसे हम मेडिसिन को सेलेक्ट करें, या कैसे, मतलब मेडिसिन तो सेलेक्ट कर ली, उसके बाद पोटेंसी कैसे सेलेक्ट करें किसी इंसान को देने के लिए। तो आप देख सकते हो कि आगे भी यही सेम बात लिखी है कि some medicine may fail to produce any favourable effect in lower potency in a case but may show unexpected good results in higher potency. It doesn't mean small potency doesn't act but act in favourable condition. तो आप इस पे मत डिपेंड करना कि आपने सही मेडिसिन दी है तो वो काम, काम करेगी ही करेगी। अगर आपने पोटेंसी गलत की है तो वो बहुत सारे एग्रीवेशंस भी ला सकती है और बहुत हार्मफुल भी हो सकती है। तो पोटेंसी का सिलेक्शन करना इज वेरी इंपॉर्टेंट। अब पोटेंसी का सबसे पहले हमें देखना पड़ेगा कि पोटेंसी कितने टाइप की होती है। तो तीन टाइप की पोटेंसीज बुक में लिखी हुई है।
जैसे फर्स्ट है लो, मीडियम और हाई। नाम से पता चल रहा है लो पोटेंसी बिलो थर्टी एम, तो जितनी भी पोटेंसी थर्टी एम से बिलो है, थर्टी मिलीसिमल स्केल से, उसको हम लो पोटेंसी कहेंगे। मीडियम पोटेंसी क्या होगी, जो पोटेंसी थर्टी एम और वन एम के बीच में है उसको हम मीडियम पोटेंसी कहते हैं, और जो भी पोटेंसी वन एम से ज्यादा है उसको हम हाई पोटेंसी कहेंगे, ठीक है। अब ये जो पोटेंसी का कॉन्सेप्ट है किसने दिया, तो ये पोटेंसी का कॉन्सेप्ट दिया था वॉइसन ने, ठीक है। तो ये नाम है, आप देख लेना, इसको कैसे प्रोनाउंस कर सकते हो आप। उसके अलावा लो पोटेंसी को हम ऑर्गेनोटॉपिक भी कहते हैं। उसके अलावा हम मीडियम पोटें-, मीडियम पोटेंसी को, अ, ऐसी पोटेंसी कहते हैं जो डायरेक्टली इफेक्ट करती है फंक्शंस पे। और थर्ड जो हाई पोटेंसी है उसको हम साइकी पोटेंसी भी कहते हैं। साइकी पोटेंसी का मतलब ये नहीं कि, अ, यू नो साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर्स में देते हैं, इसका मतलब ये है कि ये कुछ हाई पोटेंसी है तो ये इनसेंसिटिव लोगों को दी जाती है जिनकी जो सस्पेक्टेबिलिटी है वो बहुत ज्यादा है यू नो, मेडिसिन को लेकर, ठीक है। अब सस्पेक्टेबिलिटी क्या होती है ये चीज हमें समझनी पड़ेगी। तो to select the potency the physician should know his susceptibility. तो कोई भी अगर पेशेंट आया है तो आपको उसकी सस्पेक्टेबिलिटी पता होनी चाहिए, तभी आप उसको पोटेंसी दे सकते हो। अब दिमाग में क्वेश्चन उठता है कि सस्पेक्टेबिलिटी क्या होती है, तो susceptibility is the only guide for selection of potency, ठीक है, समझ गए। अब सस्पेक्टेबिलिटी हमें पता कैसे चलेगी, तो ये कैसे पता चलेगी, बाय एब्जॉर्बिंग नॉलेज और एक्सपीरियंस, ठीक है। There is no parameter to जज द सस्पेक्टेबिलिटी। अगर मैं बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में बताऊं कि सस्पेक्टेबिलिटी होता क्या है, तो एक तरीके से कोई इंसान कितना ज्यादा सेंसिटिव है किसी के लिए और कितना ज्यादा इनसेंसिटिव है। सपोज मैं एग्जांपल देती हूँ कि कोई इंसान है, उसको सेम, अ, डिसऑर्डर है दो इंसानों को, और उनमें मेडिसिन भी, अ, बाय चांस सेम लग रही है। वैसे ऐसा होता नहीं है, कॉन्स्टिट्यूशन के बेसिस पे डिफरेंट, अ, मेडिसिन भी लग सकती है, पर, अ, हम ले लेते हैं कि दोनों को सेम मेडिसिन लगी है, लेकिन उसके बाद भी दोनों को हमें डिफरेंट पोटेंसी देनी पड़ेगी। क्यों? क्योंकि कोई इंसान है वो थोड़ा ज्यादा सेंसिटिव है मेडिसिन के लिए, तो उसको बहुत कम में भी काम हो जाएगा, और कोई है जो बहुत ज्यादा है, अ, बहुत ज्यादा इनसेंसिटिव है, तो उसको बहुत ज्यादा हाई पोटेंसी देनी पड़ेगी जिससे वो उसको अच्छे से इफेक्ट कर सके वो मेडिसिन। तो वो है उसकी सस्पेक्टेबिलिटी, ठीक है। तो I hope आपको समझ आ गया होगा सस्पेक्टेबिलिटी का क्या मतलब है। वैसे इसका कोई पैरामीटर नहीं है जज करने का कि, कि आप मतलब देख के नहीं बता सकते, मतलब, अ, कोई ऐसा कोई रूल या रेगुलेशन नहीं है कि इस इंसान की सस्पेक्टेबिलिटी ज्यादा होगी, पर ऐसा माना गया है कि किन किन की ज्यादा है, तो वो हम देखेंगे। इसके अलावा है more the susceptibility more the potency, जितनी ज्यादा सस्पेक्टेबिलिटी होगी किसी इंसान की उतनी ज्यादा आपको पोटेंसी देनी पड़ेगी। Less the susceptibility lower the potency, ठीक है। उसके अलावा various things that determine susceptibility are, तो ऐसी कौन कौन सी चीजें हैं जो डिटरमाइन करेगी कि कितनी सस्पेक्टेबिलिटी हो सकती है। तो जो सस्पेक्ट कोई इंसान सेंसिटिव है किसी मेडिसिन के लिए, कोई इनसेंसिटिव है तो वो बहुत सारे फैक्टर्स पे डिपेंड करता है। जैसे एज कि आप बूढ़े हो, जवान हो तो उस पर भी डिपेंड करेगा। सेक्स मीन्स आप मेल हो फीमेल हो तो उस पर भी डिपेंड करेगा। इसको हम डिटेल में पढ़ेंगे कि कैसे सब पे कैसे कैसे डिपेंड करता है। हैबिट में भी आप बहुत रात रात तक जगते हो, बहुत ज़्यादा स्ट्रेस लेते हो तो आपके लिए अलग सस्पेक्टेबिलिटी होगी मेडिसिन के लिए। और कुछ लोग हैं जो बहुत ही नॉर्मल लाइफ है मतलब ढंग से पानी पीते हैं, ढंग से एक्सरसाइज करते हैं, कम स्ट्रेस लेते हैं तो उनकी हैबिट्स अलग है। एनवायरनमेंट बहुत ज़्यादा you know बहुत ज़्यादा, बहुत ही स्ट्रेसफुल एनवायरनमेंट में रहते हैं तो उस पर कॉन्स्टिट्यूशन के उन्हें ठंड ज़्यादा लगती है, गर्मी ज़्यादा लगती है, क्या उनके अंदर का you know personality है, उस पर भी डिपेंड करता है। टेम्परमेंट की वो बहुत ईजिली अपना कॉन्शियस लॉस कर जाते हैं, नहीं करते, बहुत ज़्यादा इम्पल्सिव है, उन सब पे डिपेंड करता है नेचर कैसा है उनका। इसके अलावा डेप्थ ऑफ डिजीज की डिजीज क्रॉनिक है एक्यूट है या अर्जेंट कोई केस है तो उस पर भी डिपेंड करता है कि हमें उसकी कितनी पोटेंसी देनी पड़ेगी। ऑब्वियसली ये तो बहुत ही नॉर्मल सी बात लग रही है। उसके अलावा स्ट्रक्चर चेंजेस की उस उस डिजीज ने उस इंसान में कितना ज्यादा you know depth में आ, मतलब प्रॉब्लम कॉज कर दी है तो उस पर भी डिपेंड करता है कि क्या चेंजेस कर दी। उसके अलावा सप्रेशन मतलब मे बी अगर कोई इंसान है वो पहले से ही कोई एलोपैथिक मेडिसिन लेता था तो पहले से ही जो उसकी डिजीज है हमने ये माना गया है ना कि कभी भी आपने अगर एक्सटर्नल एप्लीकेशन आपको पता होगा तो आपको पता होगा कि एक्सटर्नल एप्लीकेशन भी हम लोग अवॉइड करते हैं मतलब इतना नहीं देते, क्योंकि हमें लगता है कि एक्सटर्नल एप्लीकेशन से हम सप्रेस कर रहे हैं। तो अगर ऐसे कोई भी सप्रेशन से गो थ्रू हो चुका है पेशेंट तो उसकी सस्पेक्टेबिलिटी बहुत ज्यादा होगी तो उसको बहुत ज्यादा पोटेंसी देनी पड़ेगी। तो ये एक सप्रेशन पे भी डिपेंड करता है वाइटैलिटी की वो कितना ज्यादा वाइटल फोर्स उसका स्ट्रॉन्ग है मेंटल रिएक्शन की कितना ज्यादा मेंटली स्ट्रॉन्ग है फिजिकल रिएक्शन तो इन सब पे डिपेंड करता है हमारी सस्पेक्टेबिलिटी तो अब सबको थोड़ा सा डिटेल में देख लेते हैं, थोड़े से एग्जाम्पल्स और अच्छे से समझ लेते हैं, जैसे फर्मली हमारे दिमाग में बैठ जाए कि कैसे वो एज सेक्स इन सब पे डिपेंड करता है, ठीक है। सबसे पहले एज। अब चाइल्ड चिल्ड्रन है या यंग जो लोग हैं उनकी हाई पोटेंसी होती है, क्योंकि ना उनके ऑर्गन्स जो है ना बिल्कुल भी वियर टीयर नहीं होते, बिल्कुल ही आप कह सकते हो फ्रेश ऑर्गन्स है, तो उनके ऑर्गन्स इतने ज्यादा वियर टीयर नहीं हो रखे, तो इसलिए उनकी सस्पेक्टेबिलिटी ज्यादा होगी। और सस्पेक्टेबिलिटी ज्यादा होगी मतलब सस्पेक्टेबिलिटी मतलब कि इजिली वो मेडिसिन के इफेक्ट को अपने अंदर नहीं ले रहे हैं, ठीक है। तो अब वो इजिली अपने अंदर नहीं ले रहे हैं तो इसलिए हमें उनको हाई पोटेंसी देनी पड़ेगी। जैसे हाई पोटेंसी दे देंगे, हाई एनर्जी होगी हाई पोटेंसी में, तो इसलिए वो इजिली ऑर्गन्स पे काम कर पाएगी, ठीक है। तो इसलिए चाइल्ड और यंग एडल्ट्स को हम हाई पोटेंसी देते हैं, तो कॉन्ट्राडिक्टली ओल्ड एडल्ट्स को हम लो मीडियम पोटेंसी देंगे, because may the में their organs gone through degenerative changes ठीक है। उसके अलावा सेक्स uh, फीमेल्स में लेस एक्सपोज टू स्ट्रेस ऐसा देखा जाता है कि जो रूरल एरियाज की you know females होती हैं उनके लिए ज़्यादा स्ट्रेस नहीं होता उनके पास, वो ज़्यादा वरी भी नहीं करती तो और ज़्यादा एंजाइटी और नहीं होता है, तो इसलिए उनको मॉडरेट डिग्री ऑफ उनकी सस्पेक्टेबिलिटी होती है, तो इसलिए उनको मीडियम पोटेंसी चल जाती है। वेयरएज जो मेल्स होते हैं वो ज़्यादा इरिटेबल होते हैं, ज़्यादा सेंसिटिव होते हैं, स्ट्रेस्ड होते हैं, इसलिए उनको हाई सस्पेक्टेबिलिटी देनी पड़ती है और उनको इसलिए रिक्वायर हाई पोटेंसीज, ठीक है। अब हैबिट या एनवायरमेंट, सबसे पहले हायर पोटेंसीज की अगर कोई भी इंसान आपको इस कंडीशंस में आ रहा है तो आप समझ जाना कि उसको हमें हायर पोटेंसी देनी है। क्या क्या कंडीशंस है? Person engage in highly stressed mental work, sedentary lifestyle बैठा रहता है, imaginative and emotional person, long sleep और एफर्मेटिव लाइफ। एफर्मेटिव लाइफ मतलब टिपिकल मैन, मतलब uh, अगर उससे भी हम कुछ पूछे तो बहुत ज्यादा प्रैक्टिकल है वो, तो ऐसे लोगों को हम कैसी देंगे मेडिसिन? हाई पोटेंसी। उसके अलावा लोअर पोटेंसीज हम किसको देंगे? Person engage in typical labour without much exertion mentally, ठीक है, तो मतलब मेंटली ज्यादा वो काम नहीं करता पर बहुत ज्यादा मस्कुलर काम करता है, उसको हम दे सकते हैं लो पोटेंसी। उसके अलावा who sleep little, person who more expose to drug, मतलब उसको बहुत ज्यादा वो ड्रग से एक्सपोज हो रखा है पहले, तो इसलिए उसको हम लो पोटेंसी दें, क्योंकि ड्रग से पहले ही वो एक्सपोज हो रखा है तो उसकी बॉडी में पहले से ही बहुत ज्यादा वीक हो गई होगी और उस पर भी हम हाई पोटेंसी दे देंगे तो उसका तो मतलब राम राम सत्य हो सकता है, तो इसलिए हम उसको लो पोटेंसी देंगे। उसके अलावा distillers, tobacco traders, druggist, perfumers, idiots, umbilicus मतलब stupids and deaf and dumb etcetera, इन सबको भी हम लो पोटेंसीज देते हैं। इसके अलावा कॉन्स्टिट्यूशन पे कैसे डिपेंड करता है, तो कॉन्स्टिट्यूशन हायर पोटेंसी हम किस कॉन्स्टिट्यूशन या किस टेम्परमेंट वाले लोगों को देते हैं, जो सेंसिटिव होते हैं, इंटेलेक्चुअल होते हैं, क्विक टू एक्ट होते हैं, मतलब बहुत जल्दी एक्शन दिखाते हैं, जीलस होते हैं, मतलब बहुत ज्यादा you know energetic ये सब, और इम्पल्सिव पर्सन होते हैं, तो इन लोगों को हम हायर पोटेंसी देते हैं। उसके अलावा लोअर पोटेंसी इसका ही बिल्कुल उल्टा, torpid, dull, comprehension, slow to act, sluggish individual with gross habits, has great muscle power but requires stimulus to excite, ठीक है, तो इन लोगों को हम लोअर पोटेंसीज देते हैं। अब इसी में आता है कि लोअर पोटेंसीज को ना कभी कभार हमें लोअर पोटेंसी को बहुत देर तक ना रिपीट करना पड़ता है, क्योंकि वो लोअर पोटेंसी भी ना मतलब उनको हम हाई पोटेंसी भी नहीं दे सकते इन लोगों को, और मीडियम में नहीं चलती इन पे, और लो ही हमें देनी पड़ती है पर लो भी नहीं चल पाती, तो हम लो पोटेंसी को ही बहुत ज्यादा टाइम तक खींच के बहुत लॉन्ग टाइम तक देते हैं। तो ऐसे लोग कौन होते हैं? ओवर सेंसिटिव पेशेंट्स, ठीक है, जो सेंसिटिव पेशेंट्स को तो हमने आपको पता था ना कि हम कैसी मेडिसिन देते थे, तो वही ओवर सेंसिटिव पेशेंट को हम और लो पोटेंसी देते हैं जिसको हम लॉन्ग टाइम तक एक्सटेंड करते हैं। उसके अलावा आइडोसिंक्रेटिक पेशेंट्स को, ठीक है। उसके अलावा nature and depth of disease, अब नेचर क्या है या डेप्थ क्या है डिजीज की, ठीक है। सबसे पहले एक्यूट डिजीज, अगर एक्यूट डिजीज है मतलब उसमें स्ट्रक्चरल चेंजेस नहीं है। आ, मैं कुछ जैसे बता देती हूँ एक चीज, कि सपोज़ सबसे पहले क्या होता है ना, कोई भी डिज़ीज़ आपको आती है तो सबसे पहले वो एक्यूट फॉर्म में आती है। तो सबसे पहले आपको एक्यूट डिज़ीज़ होगी, फिर वो एक्यूट डिज़ीज़ आपकी वाइटैलिटी मतलब आपके जो वाइटल फोर्स है उस पर इफ़ेक्ट करेगी। तो उसके बाद वो जो एक्यूट डिज़ीज़ है वो एक्यूट डिज़ीज़ आपकी वाइटैलिटी को लो कर देगी। फिर धीरे धीरे जब वाइटैलिटी आपकी लो होने लगेगी तो वही डिज़ीज़ फिर क्रॉनिक डिज़ीज़ में कन्वर्ट होने लगेगा। तो वो ऐसे ऐसे सिम्टम्स या ऐसे ऐसे मैनिफेस्टेशन मैनिफेस्टेशंस दिखाएगा जो आपको लगेगा कि ये क्रॉनिक डिज़ीज़ के सिम्टम्स है। तो सबसे पहले आपको एक्यूट मतलब किसी को भी सबसे पहले एक्यूट डिज़ीज़ होती है, फिर एक्यूट डिज़ीज़ वाइटल फोर्स अगर वो मतलब ट्रीट ना की जाए तो वाइटल फोर्स पे इफ़ेक्ट करती है और वाइटल फोर्स को लो कर देती है। और अगर उसके बाद भी हम उसको ठीक ना करें तो वो फिर क्रॉनिक डिज़ीज़ जैसे सिम्टम्स दिखाने लग जाती है। और अभी भी हमने किसी ने उस क्रॉनिक डिज़ीज़ को मतलब ठीक नहीं किया है तो वो सच में क्रॉनिक डिज़ीज़ में कन्वर्ट हो जाएगी। इस टाइम तो सिर्फ़ वो सिम्टम शो कर रही है मतलब एक तरह से वार्निंग दे रही है कि हम क्रॉनिक डिज़ीज़ बन जाएँगे, पर अब आपने उसको और भी ठीक नहीं किया तो वो क्रॉनिक डिज़ीज़ में ही कन्वर्ट हो जाएगी। तो ये कुछ मतलब एक तरीके से ऐसे पाथवे होता है एक इंसान को डिज़ीज़ होने का, ठीक है। तो सबसे पहले फ़र्स्ट स्टेज पे है कोई इंसान कि एक्यूट डिज़ीज़ है। और एक और चीज जो मेजर डिफरेंस है एक्यूट और क्रॉनिक डिज़ीज़ में वो ये होता है कि एक्यूट डिज़ीज़ ना हमारे स्ट्रक्चर को चेंज नहीं करता, मतलब अंदर से हम वही होते हैं, अंदर से हमारा वाइटल फोर्स वही, मतलब थोड़ा सा डिसअरेंज हो जाता है हमारा वाइटल फोर्स, पर स्ट्रक्चरली हम वही सेम रहते हैं, हम बिल्कुल भी चेंज नहीं होते। पर एक्यूट डिज़ीज़ क्रॉनिक डिज़ीज़ जब कहलाती है जब हमारे अंदर का जो स्ट्रक्चर है वो चेंज हो जाता है। जैसे सपोज किसी को बहुत ज्यादा कोई डिजीज है तो आपको देखा होगा कि क्रॉनिक डिजीज में हमारे फिजियोलॉजिकल फंक्शंस इफेक्ट हो जाते हैं, तो जो नॉर्मल फंक्शन होता है वो चेंज हो जाता है, तो उसको हम कहते हैं क्रॉनिक डिजीज, ठीक है। तो ये एक मेन चीज है, अगर आप इसको समझ गए तो आपको इजिली ये डिजीज की posology समझ आ जाएगी, मतलब posology आपको अच्छे से समझ आ जाएगी, ठीक है। तो सबसे पहले है एक्यूट डिजीज, ठीक है। तो एक्यूट डिजीज में आप देखोगे कि इसमें मैंने पहले ही बताया कि कोई स्ट्रक्चरल चेंजेस नहीं होता, ठीक है, और ये सडन ऑनसेट और रैपिड प्रोग्रेस होता है डिजीज का, ठीक है, जिसका फिक्स ड्यूरेशन नहीं होता, ठीक है। उसके अलावा आप ऐसी डिजीजेस है तो आप इसको मतलब एक्यूट डिजीज आपका क्रॉनिक डिजीज में कन्वर्ट ना हो जाए, इसलिए इसको अरेस्ट करने के लिए हमें हाई पोटेंसीज देनी पड़ती है। तो आप याद रख लेना एक्यूट डिजीजेस में हम कैसी पोटेंसीज देते हैं, हाई पोटेंसीज। अब एक्यूट डिजीज है जो हमारी वाइटैलिटी को ना लोअर करने लग गया, मतलब धीरे धीरे वो वाइटैलिटी को इफेक्ट कर रहा है, तो उस टाइम में ये एक तरीके से सीवियर एक्यूट डिजीज का कंडीशन हुआ। इसमें क्या हुआ, the patient require low potency in repeated dose to overcome inhibitory state of vital dynamics, ठीक है। तो आपको उसको लो पोटेंसी देनी पड़ेगी क्योंकि पहले ही उसकी बॉडी उससे फाइट कर रही है, तो आपको उसको लो पोटेंसी देनी पड़ेगी पर रिपीटेड डोज में, जिससे उस पर जल्दी इफेक्ट बन सके और वो क्रॉनिक डिजीज में कन्वर्ट ना होए, ठीक है। उसके अलावा acute manifesting in chronic disease में विथ ग्रॉस ऑर्गेनिक चेंजेस।
अगर कुछ ऑर्गेनिक चेंजेस आपको दिखने लग गए हैं तो उस टाइम आपको लो मीडियम पोटेंसी देनी है और अगर बिगिनिंग स्टार्ट हो गई है तो आपको उस टाइम हाई पोटेंसी देनी है, ठीक है? तो ये है acute manifesting in chronic disease उसके अलावा क्रॉनिक डिजीज अब हो चुका है उसको तो इसमें भी क्या होगा, इसमें हम मेनली हाई पोटेंसी ही देते हैं, लेकिन एक चीज का ध्यान रखना है, और अगर ग्रॉस ऑर्गेनिक चेंजेस हो चुके हैं मतलब टोटली मतलब ग्रॉस ऑर्गेनिक मतलब टोटल अगर टोटली ऑर्गेनिक चेंजेस हो गए हैं मतलब बहुत ही ज्यादा सीवियर कंडीशन है तो उसमें आपको लो पोटेंसी देनी है, और टू लो पोटेंसी भी नहीं देना, अगर बहुत ज्यादा ही कम पोटेंसी दे दोगे तो न्यू सिम्टम्स दिखेंगे, और बहुत ज्यादा ही हाई पोटेंसी दे दोगे तो एग्रीवेशन दिख जाएंगे। और एग्रीवेशन और सिम्टम में मेन डिफरेंस मैंने पहले भी बताया था, एग्रीवेशन बहुत ज्यादा क्विक होता है, शॉर्ट टर्म के लिए होता है और बहुत ज्यादा डेंजरस और वायलेंट होता है इवन, ठीक है। तो एग्रीवे ऐसे आपको एग्रीवेशन दिखेंगे। उसके अलावा मेंटल डिजीज में हमेशा आपको वेरी हाई पोटेंसीज देनी पड़ती है, और आपको मेंटल डिजीज में इस चीज से भी रेडी रहना पड़ेगा कि आपको वेरी हाई पोटेंसी दोगे, उसके साथ बहुत ज्यादा वायलेंट एग्रीवेशन आपको दिखने को मिलेगा। उसके अलावा डिफिकल्ट या इनक्योरेबल डिजीजेज है तो उस टाइम क्या करते हैं जो डॉक्टर्स हैं वो पेन को रिड्यूस करने के लिए बहुत देर तक पोटेंसी दी जाती है और इसलिए उनको रिड्यूस करना पड़ता है पेन मेनली, क्योंकि अब वो इनक्योरेबल डिजीज है, क्योर तो होगा नहीं। तो हम ये करते हैं कि जब तक वो इंसान you know जिंदा है, जब तक वो अपने सफरिंग से आ, मतलब बचा रहे, ठीक है, तो उसका हम ध्यान रखते हैं। उसके अलावा potency is not above thirty और two hundred but M L potencies also work best, ठीक है। तो मिलेसिमल स्केल की जो पोटेंसीज है वो वर्क बेस्ट करती है इनक्योरेबल और डिफिकल्ट डिजीजेस को क्योर करने में। अब नेक्स्ट है, अब नेक्स्ट है सीट ऑफ डिजीज। तो अगर आपको पता है कि जैसे सपोज सीट ऑफ डिजीज का मतलब कि एक पर्टिकुलर एक पर्टिकुलर कोई ऑर्गन है जिस पे डिजीज हुआ है। सपोज मैं एग्जांपल देती हूँ, जैसे हार्ट है, ह्यूमन हार्ट को uh, में मायोकार्डियल इंफार्क्शन हो गया, तो एक हार्ट है वो एक सीट ऑफ डिजीज है, ठीक है। तो ऐसे डिजीज जो भी जो एक पर्टिकुलर ऑर्गन को इफेक्ट करते हैं तो उस टाइम हम उसको क्रॉनिक डिजीज की तरह ट्रीट करेंगे। और क्रॉनिक डिजीज में हम क्या करते थे, अगर मैं आपको याद दिलाऊं तो क्रॉनिक डिजीज को भी या तो हम लो पोटेंसी देते थे अगर विथआउट ग्रॉस ऑर्गेनिक चेंजेस, और टोटली अगर ऑर्गेनिक चेंजेस आ गए हैं तो हम लो पोटेंसी पर, अगर नहीं आए हैं तो हाई पोटेंसी, ठीक है। तो ये देख लेना। उसके अलावा इसको आप समझ गए कि क्रॉनिक डिजीज की तरह ही इसको ट्रीट करना है। उसके अलावा अगर कोई डिजीज है उसका आप प्रीवियसली ट्रीटमेंट करवा रहे हो, मीन्स ये सप्रेशन की बात हो गई, अगर सप्रेशन हो चुका है डिजीज में, ठीक है, तो उस टाइम हमें हाई पोटेंसी देनी पड़ेगी उसको वापस लाने में, ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है। उसके अलावा स्टेज ऑफ डिजीज कि डायनामिक पैथोलॉजी है या ऑर्गेनिक पैथोलॉजी है। अब इसका क्या कॉन्सेप्ट है मैं इसको अच्छे से समझा देती हूँ कि डायनामिक पैथोलॉजी और ऑर्गेनिक पैथोलॉजी में फर्क क्या है।
ठीक है, तो डायनामिक चेंज क्या है कि डायनामिक पैथोलॉजी क्या है कि सपोज इस इंसान को डिजीज हुई, तो अगर जब इस इंसान को कोई डिजीज, मैंने बताया कि कोई भी डिजीज स्टार्टिंग में होती है तो वो एक्यूट डिजीज के फॉर्म में होती है, तो इस इंसान को डिजीज हुई, इस इंसान को डिजीज हुई तो वो अभी इसने इसकी जो वाइटल फोर्स है उसको उसने इफेक्ट नहीं किया, मतलब इसके अंदर का जो स्ट्रक्चरल चेंज है वो नहीं आया है, बिल्कुल भी नॉर्मल है। बाहर से आपको डिजीज दिख सकते हैं, बाहर से आपको सिम्टम्स दिख रहे हैं जो एक्यूट डिजीज के हैं सिम्टम्स, पर इसके अंदर इसका जो स्ट्रक्चरल चेंज है या कोई फिजियोलॉजिकल चेंज है वो नहीं आया। तो वो टाइम पीरियड जब तक इसमें एक्यूट डिजीज से लेकर ये स्ट्रक्चरल चेंजेस ना आए उतने टाइम पीरियड को हम डायनामिक पैथोलॉजी कहते हैं। ठीक है, उसके अलावा ठीक है, अब लेकिन वो चीज ट्रीट नहीं की गई, अगर वो ट्रीट नहीं, नहीं की गई तो वो एक्यूट डिजीज से उसके बाद क्या चेंज हो जाएगा, उसमें क्रॉनिक डिजीज में वो कन्वर्ट हो जाएगा। क्रॉनिक डिजीज एक्यूट से क्रॉनिक कब होएगा, जब इस इंसान में स्ट्रक्चरल चेंजेस आ जाएंगे, मतलब इसकी जो फिजियोलॉजी है अंदर की चेंज हो जाएगी। जैसे सपोज कोई नॉर्मल फिजियोलॉजी है कि किडनी वाटर रीअब्जॉर्प्शन करता है सपोज, तो मतलब ऐसे ऐसे हार्मोन के इफेक्ट में वाटर रीअब्जॉर्प्शन करता है, तो ये इसका बिल्कुल नॉर्मल फिजियोलॉजिकल फंक्शन है। पर सपोज किसी इंसान को डिजीज हो जाए जो जिसमें वो ना हो, तो वो उसका स्ट्रक्चरल चेंज है, तो वो उसका क्रॉनिक डिजीज में कन्वर्ट हो जाएगा। जैसे इसके एग्जाम्पल हो सकता है कि उसको कोई नेफ्रोटिक डिजीज होगी या कोई मतलब ग्लोमेरुलोनेफ्राइटिस होगा या कुछ भी, तो वो फिर उसका क्रॉनिक डिजीज में कन्वर्ट हो जाएगा। ठीक है, तो आप समझ गए होंगे कि एक्यूट और क्रॉनिक में क्या फर्क है जो मैंने ऊपर बताया। तो यहां से लेकर जब तक इसको डिजीज हुई से लेकर स्ट्रक्चर चेंजेस ना हो जाए उसको कहते हैं डायनामिक पैथोलॉजी। और जब इसके इंसान के अंदर स्ट्रक्चरल चेंजेस हो गए और स्ट्रक्चर चेंज को भी फिर ठीक ना किया गया, अब कोई इंसान में वाटर एब्जॉर्ब हो ही नहीं रहा है तो सारा वाटर लॉस हो जाता है, तो वो बहुत ज्यादा डिहाइड्रेटेड रहता है वो इंसान। ठीक है, तो धीरे धीरे कुछ दिन चल जाएगा, कुछ मैकेनिज्म चल जाएंगे, हो सकता है बहुत ज्यादा उसकी बॉडी सफर करे, लेकिन अगर बिल्कुल भी ट्रीट ना करे तो वो इंसान क्या करेगा, मर ही जाएगा, तो डेथ। तो जब तक वो स्ट्रक्चरल चेंजेस से लेकर डेथ ना हो जाए उतने फेज को हम ऑर्गेनिक पैथोलॉजी कहते हैं। तो ये चीज मैं समझा दी, डायनामिक पैथोलॉजी ऑर्गेनिक पैथोलॉजी क्या होती है, इसको हम रीड कर लेते हैं, सेम चीज लिखी होगी। Denotes from beginning of disease till structure changes start. ठीक है, organic beginning of structure changes to end of disease process. ठीक है, अब पेशेंट इस टाइम में जो पेशेंट होता है उसकी हाई सस्पेक्टेबिलिटी होती है, इसलिए हाई पोटेंसी दी जाती है, क्योंकि अभी तक उसके ऑर्गन ठीक ठाक चल रहे हैं, फंक्शंस और सही है अंदर का, तो इसलिए हाई पोटेंसी दी जाती है। पर इस टाइम पे इंसान बुरी तरह से खराब हो चुका है, तो इस टाइम पेशेंट की सस्पेक्टेबिलिटी बहुत ज्यादा गिर जाती है, डिक्रीज हो जाती है, तो लो पोटेंसी हमें देनी पड़ती है। ठीक है, अब है प्राइमरी मैनिफेस्टेशन और सेकेंडरी मैनिफेस्टेशन में आपको कैसी डिजीज देनी है। तो अगर प्राइमरी मैनिफेस्टेशन हो तो उस टाइम आपको हाई पोटेंसी देनी है, अगर सेकेंडरी मैनिफेस्टेशन हो तो लो पोटेंसी देनी है। आ, इसका अगर आपको डिटेल में जानना है तो मैं कोई और वीडियो बना दूंगी कि मियाजम्स क्या होते हैं, पर आप समझ लो कि प्राइमरी मैनिफेस्टेशन में ना सिंगल मियाजम आपको दिखेगा, जैसे सोरा, साइकोसिस, सिफेलिस, पर सेकेंडरी मैनिफेस्टेशन में मिक्स्ड मियाजम्स दिखते हैं, तो इसको कहते हैं हम लो पोटेंसी। ठीक है, अब नेचर ऑफ मेडिसिन कि मेडिसिन पे भी डिपेंड करता है कि अगर ये वाली मेडिसिन है तो आपको इसको हाई पोटेंसी में ही देना है। जैसे सपोज जैसे नोसोड्स है, नोसोड्स क्या होते हैं? नोसोड्स होते हैं नेगेटिव सिक्रीशंस, नेगेटिव, you know, जैसे सपोज नोसोड्स का मैं एक एग्जांपल देती हूँ, उससे आपको बेटर समझ आएगा। जैसे स्नेक वेनम है तो वो एक नोसोड है, मतलब आप खुद सोचो कि मैं कह रही हूँ कि स्नेक वेनम से हम आपको मेडिसिन बना के दे रहे हैं, तो आपको थोड़ा सा डर लगेगा कि यार ये जहर हमें दे रहा है, पर सच में मेडिसिन होती है। पर अगर आप, मैं अब जाके बोलूं आपको कि जाओ और जाके कोई स्नेक लो और उसको उठाओ और वेनम ले लो उसका, तो आप मर जाओगे, है ना। तो अगर आप किसी जैसे, तो वो जब हम नोसोड्स को उसके क्रूड फॉर्म में ले रहे हैं, क्रूड फॉर्म में मतलब बिल्कुल least potency, crude form is its least potency, ठीक है। तो जब हम उसके लीस्ट पोटेंसी में लेते हैं तो वो बहुत ज्यादा you know वायलेंट है या बहुत ज्यादा डेथ कॉज कर देगा, मतलब हमें नहीं लेना चाहिए। पर अगर हम नोसोड्स को उसको पोटेंटाइज कर देते हैं और जितना ज्यादा पोटेंटाइज कर देते हैं, जितना ज्यादा पोटेंटाइज मतलब कर दिया, मतलब कि जितनी ज्यादा उसकी पोटेंसी बढ़ा देते हैं, मतलब जितनी ज्यादा हायर पोटेंसी होती है उतना ज्यादा वो हाईली इफेक्टिव हो जाता है, ठीक है। तो ये एक एग्जाम्पल है कि नोसोड्स को आपको हमेशा पोटेंटाइज फॉर्म में ही देना है, क्रूड फॉर्म में आप नहीं दे सकते। अगर आप क्रूड फॉर्म में दोगे तो आप एक तरीके से इंसान को मार ही रहे हो, जहर दे रहे हो, ठीक है। तो वो नहीं करना, आपको पोटेंटाइज फॉर्म में देना है। तो उस, तो नेचर पे भी डिपेंड करता है कि आपको हाई डोजेस देना है। जैसे नोसोड्स में हमेशा हाई डोजेस ही प्रेफरेबल होगा। उसके अलावा some medicine only work in low potency, ऐसी कुछ मेडिसिन है जो सिर्फ लो पोटेंसी पे काम करती है। कुछ मेडिसिन ऐसी है जो ग्रेटली वैल्यूएबल पोटेंसी, मतलब कुछ ऐसी मेडिसिन है कि वो हाई पोटेंसी पे कोई और डिजीज ठीक करेगी, पर लो पोटेंसी पे कोई और डिजीज ठीक करेगी, मतलब उनका जो you know जो स्फेयर ऑफ एक्शन है वो टोटली डिफरेंट हो जाता है जैसे ही उनकी पोटेंसी चेंज होती है। तो हमें ये भी पता होना चाहिए कि उसकी पोटेंसी कितनी है और क्या उस पर डिपेंड करेगा। उसके बाद great care must be taken in selection of potency for chronic diseases. तो क्रॉनिक डिजीज के टाइम पे भी हमें बिल्कुल ध्यान से देखना है कि हम कौन सी पोटेंसी सिलेक्ट कर रहे हैं, क्योंकि क्रॉनिक डिजीज आपको पता होगी कि अगर आप क्रॉनिक डिजीज को आप ठीक नहीं करोगे तो अल्टीमेटली डेथ है। तो chronic disease is the last stage before death. तो आपको क्रॉनिक डिजीज से पहले बहुत ही आराम से, बहुत तसल्ली से सिलेक्शन करनी होती है पोटेंसीज की। तो अब हम समझ गए हैं कि कितने, मतलब क्या क्या होता है, कितना होता है, आ, मतलब क्या किस टाइप से आपको डोजेस देना है, कैसी सिलेक्शन करनी है पोटेंसीज की। अब आपको कुछ दो तीन और टर्म समझनी है जो बहुत ईजी है, जो उसके नाम से ही पता चल जाएगा कि इस पोटेंसी इसका मतलब क्या है, और मेनली इस पे शॉर्ट नोट्स आ सकते हैं, तो देख लेते हैं। तो वेरियस काइंड्स ऑफ डोजेस, और अभी मुझे टेन मिनट्स और लगेंगे चैप्टर कंप्लीट करने करवाने में, तो प्लीज पूरी वीडियो देखना, तो आपका ये चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा, इसकी गारंटी, और आपको वापस नहीं पढ़ना पड़ेगा ये चैप्टर, ठीक है। तो सबसे पहले वेरियस काइंड ऑफ डोजेस क्या क्या होते हैं। सबसे पहले मैक्सिमम डोज एक होता है, एक चीज होती है, और एक चीज होती है मिनिमम डोज। तो दो टाइप की डोजेस होती है, मैक्सिमम डोज और मिनिमम डोज। अब मैक्सिमम डोजेस की इतने प्रकार है, इतने टाइप्स हैं, और मिनिमम डोज जो है वो एक ही है, जो जितना आपको इतना पढ़ना है, ठीक है। तो अब देख लेते हैं क्या है।
Maximum dose, it is the maximum और largest possible quantity of medicine which is not harmful for human life, ठीक है, नाम से पता चल रहा है। In homeopathy maximum does not administrate easily. हम कभी भी इजिली इंसान को कोई भी मैक्सिमम डोज नहीं देते। कभी भी किसी इंसान को आया, उसको डिजीज है, तो ये नहीं बोले तुम इस इस चीज की मैक्सिमम डोज ले लो। कभी भी हम किसी इंसान को मैक्सिमम डोज नहीं देते। मैंने आपको स्टार्टिंग में भी बताया था कि हमेशा होम्योपैथ बहुत ही सिंगल, सिंपल और बहुत ही शॉर्ट इन्फिनाइटली स्मॉल डोजेस पे ही वर्क करता है। तो इसका आपको ध्यान लेना कि अभी हम बहुत ईजिली मैक्सिमम डोजेस नहीं देते, except in case of primary manifestation like psora, sycosis and syphilis. पर हम प्राइमरी मैनिफेस्टेशन में कभी कभार दे देते हैं, क्योंकि ये जो है प्राइमरी मैनिफेस्टेशन आप डायरेक्टली पॉइंट आउट कर सकते हो कि ये वाली इसको मियाजम है, तो आप डायरेक्टली उसको रिस्ट्रिक्ट करने के लिए, उसको हॉल्ट करने के लिए आप दे सकते हो मैक्सिमम डोजेस, ठीक है। तो ये इसका एक्सेप्शन है। उसके बाद लीथल और फेटल डोज क्या है, तो ये नाम से पता चला है, such amount of doses drugs that can cause death of patient so not given, ठीक है। तो ऐसा कोई भी डोज कि सपोज इतना, और ये वैरी कर सकता है, ये किसी इंसान के लिए इतनी पोटेंसी का डोज फेटल हो सकता है और कितने इंसान, किसी इंसान के लिए उतनी पोटेंसी का डोज फेटल नहीं भी हो सकता, ठीक है। जैसे इसका एक एग्जाम्पल भी था, I don't remember the drug name, पर एक ड्रग है जो अगर हॉर्सेस को दी जाए तो वो उतनी पोटेंसी में हॉर्सेस को कुछ नहीं होता, मतलब उससे कई ज्यादा पोटेंसी वो ले सकते हैं, पर वही पोटेंसी अगर ह्यूमन को दे दे तो उनकी डेथ हो जाती है। तो ये होता है लीथल या फेटल डोज का कॉन्सेप्ट। उसके अलावा minimum lethal dose, smallest dose that has been recorded fatal to human. तो इस, इसका मतलब क्या है कि हम धीरे धीरे एक इंसान को डोज बढ़ाते जाओ, बढ़ाते जाओ, बढ़ाते जाओ, और जो पॉइंट आ जाए कि इस डोज के बाद ये इंसान मर जाएगा, कि ये डोज है कि अब ये डोज मैक्सिमम है, इससे ज्यादा हम नहीं दे सकते उसको, तो और अगर इससे ज्यादा देंगे तो मर जाएगा। तो मिनिमम लीथल डोज, तो smallest dose that has been recorded fatal to human. तो अगर इसको नहीं समझ आया तो मैं एक और बार बता देती हूँ कि मेनली कि पूरा हमने एक चीज है उसकी पूरी डोज दे दी, तो इसको तो कहेंगे मैक्सिमम डोज, ठीक है। अगर मतलब मैक्सिमम जितना एक ह्यूमन लाइफ में लग सकता है। उसके बाद लीग, लीथल या फेटल डोज क्या होगा कि सपोज एक इंसान है, उसको हम हर दिन मेडिसिन दे रहे हैं, दे रहे हैं, ठीक है, दे रहे हैं। उसके अलावा क्या हुआ, एक डोज आया जिसके बाद अगर इस, इस डोज के बाद हम और एक और डोज दे देंगे, एक और डोज दे देंगे तो वो इंसान मर जाएगा, ठीक है। तो जो एक और जो डोज दे रहे हैं वो होगा लीथल डोज, कि हमने उसको दिया और वो मर गया, तो लीथल डोज। और उस डोज से एक डोज पहले इज मिनिमम लीथल डोज की, ये मिनिमम है कि इस पे, इस पे जिंदा रहेगा, मतलब अगर मिनिमल लीथल डोज पे वो जिंदा रहता है, पर इसे एक भी प्रोसीड, इससे एक भी हम एक्सीड कर जाए, प्रोसीड नहीं एक्सीड कर जाए तो वो मर जाएगा, वो लीथल फेटल डोज कहलाएगा, ठीक है। इसके अलावा बूस्टर डोज क्या होता है, नाम से पता चल रहा है, subsequent dose given to enhance the action of initial dose. इसके अलावा फ्रैक्शन डिवाइडेड रिफ्रैक्टिव डोज क्या होता है, it is a fraction of full dose taken in short interval. जैसे हम कभी कभार कहते हैं ना किसी इंसान को ये आपने एलोपैथ में बहुत ज़्यादा सुना होगा कि जैसे कोई दवाई है तो उसमें कहते हैं कि ये छोटा बच्चा है तो इसकी आधी दवाई इसको दे देना, या कोई बड़ा बच्चा है तो इसको पूरी दे देना, ऐसे करके आपने सुना होगा। तो ये हम एक ही डोज का you know fraction में जब लेते हैं तो उसका फ्रैक्शन या डिवाइडेड रिफ्रैक्टिव, ये सब इसका नाम है, फ्रैक्शन डिवाइडेड या रिफ्रैक्टिव डोज कहलाता है, ठीक है। उसके अलावा फिजियोलॉजिकल डोज क्या होता है? Dose that stimulate physiological function, physiology of different organs और सिस्टम। जैसे सपोज कि आ, किसी को थायराइड है तो वो थायराइड की गोलियाँ ले रहा है, तो उसके लिए वो जो डिजीज डोज है वो फिजियोलॉजिकल डोज है, क्योंकि वो उसके फंक्शन डायरेक्टली फंक्शन पे इफेक्ट कर रहा है कि मे बी अगर हाइपोथायरॉयडिज्म है तो उसको कम कर रहा है, हाइपो है तो ज़्यादा बढ़ा रहा है, जो भी, ठीक है। तो वो उसके फिजियोलॉजी के फंक्शन पे डिपेंड कर रहा है, तो ऐसे डोजेस को फिजियोलॉजिकल डोजेस कहते हैं। इसके अलावा इसके बारे में और क्या लिखा है, it is sufficient amount of dose drug needed to produce a definite pre determined effect और ग्रुप ऑफ सिम्टम्स, ठीक है। It is a physiological dose that is enough to produce symptom. ये डब्ल्यू एम बोरिक ने कहा था कि फिजियोलॉजिकल डोज क्या होता है, it is a physiological dose that is enough to produce symptom. तो कोई भी डोज जो इनफ है सिम्टम प्रोड्यूस करवाने के लिए उसको हम फिजियोलॉजिकल डोज भी कहते हैं। इसके अलावा इसके कुछ कैरेक्टर्स भी है कि it can be injurious to health, toxic in nature, exact opposite to curative action और never employed to cure purpose, ठीक है। तो कभी भी कोई डिजीज को क्योर करने, अब मैं किसी को अगर दे रही हूँ मेडिसिन हाइपोथायरॉयडिज्म या हाइपो, तो उससे वो इंसान ठीक नहीं हो रहा, उससे वो क्योर नहीं हो रहा, उससे वो सिर्फ जब तक वो लेगा वो मेडिसिन जब तक ले वो ठीक है, पर जैसे ही वो मेडिसिन छोड़ेगा वैसे ही उसके इफेक्ट्स दिखने लगेंगे। तो ये इसलिए इंजूरियस हो सकती है पेशेंट के लिए, टॉक्सिक भी हो सकती है अगर ज्यादा ले लो, है एग्जैक्ट अपोजिट होती है क्योरेटिव एक्शन, क्योंकि ये क्योर नहीं कर रही है, इसका एग्जैक्ट अपोजिट उसको मेंटेन करके रख रही है, तो आप ये समझ गए होंगे। इसके अलावा never employed to cure purpose, ये कभी भी पर्पस, पर्पसफुली क्योर करने के लिए नहीं दी जाती ये वाली मेडिसिन, ठीक है। इसके अलावा इन्फिनाइटली स्मॉल डोज का क्या मतलब है, very small quantity of dose close related to Avogadro's number और बियॉन्ड एन ए। तो एवोगाड्रोज नंबर आपको पता होगा, तो एवोगाड्रोज नंबर बहुत छोटा नंबर होता है जो हम केमिस्ट्री में पढ़ते थे, six point zero two, two into ten the power minus twenty three. तो ये एक नंबर होता है, ये इतना छोटा होता है, ten the power minus twenty three, ठीक है। तो इतना छोटा, you know, इससे भी छोटा हो सकता है या इसके इक्वल में जो डोज दिया जाए उसको इन्फिनाइटली स्मॉल डोज कहते हैं। उसके अलावा एवरेज डोज, तो एवरेज डोज क्या है, prescribes adjusted dose according to requirement of patient. तो अगर रिक्वायरमेंट ऑफ पेशेंट के रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग हम जैसे डोज को अगर एडजस्ट कर रहे हैं तो उसको कहेंगे average dose. Single dose which one dose is given in a whole day. जैसे सपोज एक ही मेडिसिन है, आपको पूरे दिन बोला कि यही मेडिसिन आप हर दिन लेते रहना, मतलब पूरे दिन में यही मेडिसिन आप दो दो घंटे में लेते रहना या जो भी उसका है प्रिस्क्रिप्शन, तो उसको कहेंगे सिंगल डोज, कि उसको एक ही सिंगल डोज दिया है। नाम से पता चल रहा है, बहुत ही कॉमन है ये, मतलब अगर ये आ भी जाएगा ना तो बिल्कुल नाम से लिख देना और उनके मतलब नंबर ले लेना, ठीक है। उसके अलावा डेली डोज, डेली डोज क्या, total amount of dose that can be given, कि अगर एक इंसान की मैं अगर बोलूँ कि आपका ये डेली डोज है, तो डेली डोज में कि तीन ये वाली मेडिसिन है, दो ये वाली मेडिसिन है, तो ये इसका डेली डोज है कि इसको पाँच मेडिसिन दिन की खानी है, तो ये इसका डेली डोज है। उसके बाद total dose means total amount of dose given in a day which can't be exceeded. ये होता है टोटल डोज कि पाँच, सपोज का डेली डोज है कि पाँच इसको खानी है, पर मैंने बोला कि अ, सात डोजेस से कभी एक्सीड मत करना, नहीं तो यू नो मर जाओगे, मतलब वो टॉक्सिक हो जाएगा। तो वो उसका टोटल डोज है सात, ठीक है। तो ऐसे आप समझ सकते हो। इसके बाद एक और कॉन्सेप्ट है मिनिमम डोज। तो मिनिमम डोज क्या है? It is that dose which is sufficient to overpower and annihilate the disease and capable of producing slight homeopathic aggravation. Section 280 में ही लिखा गया है, ठीक है। It is amount of medicine which though smallest in quantity produce the least possible excitation of vital force and yet sufficient to effect the necessary changes in it. मतलब ये इतनी छोटी मेडिसिन है, मिनिमम डोज इज द, मतलब इतनी छोटी डोज की वैल्यू है जो अगर हम दे तो ऐसे एक्साइट नहीं करता वाइटल फोर्स को, पर वो इनफ है किसी भी इंसान के अंदर कोई चेंजेस लाने में, ठीक है। तो ये कौन से सेक्शन में लिखा गया है? सेक्शन 246 में, ठीक है। अब इसके कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स है, जैसे हमने मैक्सिमम डोज के कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स पढ़े थे, वैसे मिनिमम डोज के भी है कि ये बेनिफिशियल होता है पेशेंट्स के लिए, क्योरेटिव होते हैं एक्शन में, नॉट टॉक्सिक होता है, इट्स एक्शन प्रूव होता है। क्योंकि ये जो मिनिमम डोजेस हम देते हैं वो मेनली क्योरेटिव पर्पस के लिए ही देते हैं, किसी को हम इसकी लत लगाने के लिए नहीं देते, ठीक है। तो ये मिनिमम डोजेस इसलिए हमारे लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होता है। उसके अलावा इवोल्यूशन ऑफ मिनिमम डोजेज ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन, अ, इसको पढ़ लेना चाहिए तो ज़्यादा अच्छे से यू नो कॉन्सेप्ट बिल्ड हो जाता है, ठीक है। तो इवोल्यूशन ऑफ मिनिमम डोजेज, तो Hahnemann at beginning use large doses of medicine like allopathic system. तो हैनमैन पहले स्टार्टिंग में ना बहुत लार्ज लार्ज डोजेस देते थे और उनको ऐसा कुछ मिनिमम डोजेस का कॉन्सेप्ट नहीं पता था। फिर 1786 में उन्होंने यूज, यूज करते थे large doses and repeated doses. तो वो क्या करते थे, अब लार्ज डोजेस को भी रिपीट करने लग गए थे, क्योंकि उन्होंने देखा कि लार्ज डोजेस से एग्रीवेशन आ रही थी, बहुत ज्यादा लोगों को दिक्कत हो रही थी। तो उन्होंने क्या किया, और लार्ज डोजेस दिए और उसको और रिपीट करने लग गए, ये सोच के कि मैं भी अब ठीक हो जाएगा, पर इससे भी कुछ नहीं चला और ज्यादा एग्रीवेशन होने लग गए। तो 1796 और 1797 में उन्होंने ग्रेन्स, कुछ ग्रेन्स में देने लग गए वो मेडिसिन, तो सेवरल ग्रेन्स और मेडिसिन वो यू नो एडमिनिस्टर्ड। उसके बाद 1801 में सबसे पहले उनका प्राइमरी फर्स्ट जो इंडिकेशन हमने देखा इन्फिनाइटली स्मॉल डोजेस का, वो 1801 में था। फिर 1813 में He stated that smallest dose is sufficient to cure disease and there might have been severe aggravation with large dose of medicine. तो उनको ये बात पता चल गई कि small doses is enough to cure a disease, और अगर हम large doses देंगे तो उससे इंसान को बस एग्रीवेशन होगा, उसकी लत लगेगी और क्योर नहीं होगा, ठीक है। और to avoid aggravation he shifted to small diminished doses, Hahnemann's concept, और इसी को हम हैनमैन कॉन्सेप्ट ऑफ मिनिमम डोजेस कहते हैं, ठीक है।
अब है डिसएडवांटेज ऑफ लार्ज डोजेस, कि लार्ज डोजेस या कोई मैक्सिमम डोजेस के क्या डिसएडवांटेज, अगर हम किसी को बहुत ज्यादा डोजेस दे रहे हैं तो उसकी क्या डिसएडवांटेज है, नाम से पता चल रहा है, अगर बहुत ज्यादा डोजेस दे रहा है तो वो होगा इंजूरियस, मतलब इंसान मरेगा, ठीक है। तो because large doses in spite of its remedial nature, मतलब है तो वो मेडिसिन ही, पर वो मेडिसिन जैसे ही आप उसको ज्यादा डोजेस में देने लगोगे वो बन जाएगा उस इंसान के लिए इंजूरियस। तो will produce an injurious effect due to its magnitude, क्योंकि अब उसका मैग्नीट्यूड, उसका जो वो है वो ज्यादा बढ़ गया है। Start acting on most sensitive part organism already most seriously effect of disease. अब कोई इंसान है, वो पहले से ही कोई डिजीज से बहुत बुरी तरीके से बीमार हो चुका है, ऊपर से आपने उसको लार्ज डोजेस दे दिए, तो उससे, उससे क्या होगा कि उसका जो और ज्यादा सेंसिटिव ऑर्गन है जो पहले से डिजीज से इफेक्टेड है वो और उस पर ज्यादा इफेक्ट करने लगेगा। तो जो बहुत ज्यादा सेंसिटिव ऑर्गन्स है उस पर इफेक्ट करने लगे, इसलिए वो इंजूरियस हो, हो जाता है। और ये किसमें लिखा है, सेक्शन 275 में मेंशन है। सेक्शन याद मत करना, मतलब इतना कुछ है नहीं। It does not, it does much more injury than large dose of allopathic medicine. और ये एलोपैथिक मेडिसिन से भी ज्यादा, अ, मतलब, अ, यू नो डिसएडवांटेजियस हो सकता है। और ये किसमें लिखा है, सेक्शन 276 में लिखा है। If the same medicine in appropriate intensity given then would have gently affected a cure. और अगर वही सेम मेडिसिन आपने बहुत कम क्वांटिटी में या जितनी उसको चाहिए उतनी क्वांटिटी में दी होती ना, तो वो इंसान आराम से क्योर हो जाता। तो ये किसमें लिखा हुआ है, एफोरिज्म 276 में। उसके बाद सेकंड इसका डिसएडवांटेज क्या है, प्रोड्यूस वायलेंट मेडिसिनल डिजीजेस। कि सबसे पहले तो वो इंजूरियस होगा, इंसान का मर, मर भी सकता है, पर अगर वो इंसान बच जाएगा, मतलब बच गया, तब भी उसको कुछ ऐसे बहुत ज्यादा डेंजरस डिजीजेस हो सकते हैं जो इनक्योरेबल ही हो जाए, ठीक है। तो ऐसे बहुत ज्यादा डेंजरस डिजीजेस भी उसको हो जाते हैं। तो too large doses of an accurately chosen, मतलब बहुत अच्छे से आपने चूज तो की मेडिसिन तो उसके लिए सही है, पर बहुत ज्यादा लार्ज डोज है, तब क्या होगा, specially when frequently repeated bring much um, trouble, they often make patient life in danger and most of the time, uh, incurable diseases उसमें फॉर्म कर देता है, ठीक है। तो ये है पूरा डिसएडवांटेज ऑफ लार्ज डोजेस। अब डिसएडवांटेज हमें पता चल गया, तो अब हमें पता होना चाहिए कि एडवांटेजेस क्या है, uh, मिनिमम डोजेस के। तो क्या एडवांटेज है, if sometime long wrong diseases chosen then also that small dose of wrongly selected medicine will be insignificant because harm done by smallest dose is very slight. अगर कभी कभार, अ, ह्यूमन से प्रॉब्लम मतलब गलती हुई तो भी अगर आपने कोई उसको दी है मेडिसिन और वो मेडिसिन, अ, गलत आपने सपोज चूज करके दे दी, तब भी वो इंसान पे इतना विगरसली इफेक्ट नहीं करेगा। तो ये चीज लिखा है फर्स्ट में। Second, minute doses means gentle remedial effect. और आपको पता है homeopathy is all about जेंटल क्योर तो माइन्यूट डोज दे रहे हैं, इसका मतलब आप जेंटल क्योर कर रहे हो। ये फॉर एग्ज़ाम्पल 276 में मेंशन है। Unwanted aggravation can be avoided, unwanted aggravation नहीं होगी। Specific dynamic action can be produced. The smallness of the dose does not allow risk of drug addiction, तो कोई ड्रग एडिक्शन भी नहीं होगा कि उसको लत लग जाएगी। उसके अलावा minimum doses have finest curative power, सबसे fine curative power minimum doses में ही होती है। उसके अलावा sequencing of the dose can be done, कि आप उसको आराम से सीक्वेंस में दे सकते हो वो मेडिसिन। अगर लार्ज डोजेस दे रहे हो तो पता ही नहीं चलेगा कि कौन सी डिजीज कब एग्रीवेट कर रही है, मतलब क्या वो, मतलब वो मेडिसिन उसके लिए सही भी है आपको ये भी नहीं पता चलेगी, क्योंकि वो इतने ज्यादा लार्ज डोजेज में दी गई है। इसलिए small doses stimulate, medium dose paralyse, large doses kill. ये आर्नल्ड श्वार्ट्ज लॉ है, उनमें उन्होंने बताया कि स्मॉल डोज जो है स्टिमुलेट करती है हमें, मीडियम डोज हमें पैरालाइज कर सकती है और लार्ज डोज हमें मार सकती है, किल कर सकती है। ठीक है, तो इससे आपको पूरा समरी मिल गया कि स्मॉल, मीडियम और लार्ज डोज में क्या मेन डिफरेंस है। ठीक है, तो आपको समझ आ गया होगा कि क्या है। उसके अलावा अभी भी बच रहा है चैप्टर, जैसे pharmacoplexy, condition and progress, nature of disease, उसके अलावा सिंगल मेडिसिन क्या होती है, reasons for single simple medicine, अभी भी दो तीन चीजें बची है जो इंपॉर्टेंट है, तो इसको अब हम नेक्स्ट वीडियो में ही कर लेंगे, नहीं तो बहुत ज्यादा ही बड़ी हो रही है वीडियो। तो थैंक you guys for मतलब यहाँ तक रुकने के लिए, और अगर आपको पसंद आए वीडियो तो लाइक कर देना और अपने फ्रेंड्स को शेयर कर देना। So that's it for the video, bye guys.